तो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप instagram यूज़ करते हैं और instagram जब भी आप ओपन करने का ट्राई करते हैं तो आपको कुछ इस तरह से एरर दिखाता है। आपको आपके instagram पर कुछ भी शो नहीं होता, सिर्फ आपको दिखाता है कुड नॉट रिफ्रेश फीड। आप यहाँ पर जो है अपने instagram को यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, आपको बार बार ये एरर देखने को मिलता है जब भी आप अपना instagram को ओपन करते हैं। तो इसके लिए आज आपको सोल्यूशन बताने वाला हूँ। इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर देना, ताकि अगर उनको ये प्रॉब्लम आ रही है तो उनकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाए। तो चलिए जान लेते हैं कुड नॉट रिफ्रेश फीड की जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना है। सबसे पहला काम आपको करना है गाइज, आपको जो अपना एयरप्लेन मोड जो है उसको यहाँ पर ऑन कर देना है। जैसे मैं एयरप्लेन मोड को ऑन करूँगा मेरे नेटवर्क चले जाएंगे और यहाँ पर जैसे ही मैं इसको बंद करूँगा तो आप यहाँ पर मेरे नेटवर्क जो है रिफ्रेश होकर आ जाएंगे। अगर मेरी इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी तो यहाँ से सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि मेरे लिए प्रॉब्लम जो है इंटरनेट की वजह से आती है। आप अपने इंटरनेट वगैरह जो है अच्छे से चेक कर ले तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो आपको ये काम ज़रूर से कर लेना है guys, airplane mode off on off करके देख लेना है। ये काम करने के बाद प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आप अपना एयरप्लेन मोड या सॉरी अपना पावर बटन दबाइएगा। पावर बटन दबाने के बाद आपको जो है यहाँ पर रीबूट देखने को मिलेगा, या अपने मोबाइल को आप रीस्टार्ट कर सकते हैं या पावर ऑन ऑफ कर सकते हैं। इन तीनों में से कुछ भी करिएगा। जैसे ही आपका मोबाइल ऑन हो जाएगा आप देखेंगे अपना instagram यूज़ करके, तो आप देखिएगा आपका जो कुड नॉट रिफ्रेश फीड का एरर है वो चला जाएगा और आप अपने instagram को यूज़ कर पाएंगे ईजिली। तो ये काम आपको ज़रूर से कर लेना है। और तीसरा काम आपको क्या करना है गाइज़, आपको अपने प्ले स्टोर पर आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पर instagram को सर्च करना है। instagram सर्च करने के बाद यहाँ से आपको instagram को कर लेना है अपडेट। देख सकते हैं यहाँ पर जो है अगर आपको अपडेट का ऑप्शन आया होगा ओपन की जगह पर, तो आपको यहाँ पर जो है उसको अपडेट कर लेना है। गाइज़ अगर आप क्लियर डेटा नहीं करेंगे तो हो सकता है टेक्निकल इशू होने की वजह से कई बार प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है आपको। तो इसको अप टू डेट रखें अपने instagram को। instagram को आपकी किसी भी एप्लीकेशन में कोई भी प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ रही है तो आप जो उसको अप टू डेट ज़रूर कर लें। तो यहाँ पर अपडेट करने के बाद आपको डायरेक्टली बैक आ जाना है। अब लास्ट एंड फाइनल काम आपको क्या करना है, मोबाइल की सेटिंग में आना है, स्क्रॉल करना है और यहाँ पर ऐप ऐप्स देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक कर लेना है। देन उसके बाद मैनेज ऐप्स पर आइएगा और यहाँ पर आपको सारी एप्लीकेशंस आपकी देखने को मिल जाएंगी जो भी आपके मोबाइल की एप्लीकेशंस है। देन यहाँ पर आपको instagram को सर्च कर लेना है। जैसे ही आपका instagram यहाँ पर आएगा आप उसको ओपन करिएगा और यहाँ पर आपको ऊपर देखने को मिलेगा स्टोरेज। तो यहाँ पर आप स्टोरेज पर क्लिक कर लीजिएगा। स्टोरेज पर क्लिक करने के बाद नीचे क्लियर डेटा, क्लियर डेटा पर क्लिक करने के बाद आपको क्लियर ऑल डेटा इसका कर देना होगा। याद रखिएगा, क्लियर ऑल डेटा करने से वाले एक बात का आपको ध्यान रखना है, अगर आपको आपका पासवर्ड याद नहीं है तो आप क्लियर ऑल डेटा मत करिएगा, क्योंकि आप जो है लॉग आउट हो जाएंगे अपने instagram अकाउंट से। तो सबसे पहले आप जो है अपना instagram का पासवर्ड पता करिएगा और तभी आप यहाँ पर क्लियर ऑल डेटा कर दीजिएगा। तो ये काम करने के बाद जैसे ही आप, आप अपना instagram को लॉगिन करेंगे फिर से आप देखेंगे आप instagram यूज़ कर पाएंगे, आपको फिर से वो एरर देखने को नहीं मिलेगा। तो यही कुछ आपको सॉल्यूशंस थे जो मैंने आपको बता दिए हैं, इनको अप्लाई करिएगा, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.